नेक्स्ट टास्क में आपको मैं अभी बता देता हूँ कि अगर आपने अभी तक statistics के जितने भी लेक्चर्स हैं वो नहीं सुने तो प्लीज़ उन्हें सुन लें, क्योंकि जो हमारा अगले लेक्चर होने वाले हैं उसके अंदर बड़ी डिटेल में हमने statistics को statistics को पढ़ना है, एडी एनालिसिस को पढ़ना है, डिस्क्रिप्टिव statistics को पढ़ना है और बाकी चीज़ों को पढ़ना है। अगर आपने पिछले लेक्चर नहीं पढ़े हुए तो मैं अभी आपको सजेस्ट करूँगा कि आप codanics डॉट कॉम पर जाएँ। वहाँ पे जाने के बाद ये statistics की एक बार आपके सामने आ रही होगी। पहले दिन के लेक्चर इस आर्टिकल में है, इसको आप ओपन कर लें। दूसरे दिन के लेक्चर इस एक आर्टिकल के अंदर हैं, इसको ओपन कर लें। तीसरे दिन के अंदर ये चार लेक्चर हमने दिए हैं, surrogate end point, true error and score, reliability and validity, triangulation in research, और इनको आप ओपन कर लें बारी बारी राइट क्लिक करके इस तरीके से। और फिर आप ABC of statistics पे जाएं, मेजरमेंट बाइस जो आज हमने पढ़ा वो भी यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिया है। फिर जो statistical analysis types of statistics है इसको भी मैंने अपलोड कर दिया है, एंड data analysis को भी और Population एंड Sample को भी। तो ये सारे के सारे लेक्चर यहाँ पे पढ़े हैं। कल वाले लेक्चर से पहले इन सभी आइटम्स को आपने पढ़ के आना है, ये सभी आर्टिकल्स को पढ़ के आना है। नोट्स मैंने आपके लिए बनाए हुए हैं और आपको ये नोट्स दे दिए हुए हैं। अगर आप वेबसाइट पे जाएं, statistics पे जाएं तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। मैथमेटिक्स के सारे नोट्स मैथमेटिक्स वाले इस तरीके से पिन किए हुए हैं। सो स्टैट आपने पढ़नी है। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जो भी आर्टिकल पढ़ें, जो भी ब्लॉग पढ़ें, उसके नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी जो प्रेफरेंसेस हैं और जो आपने अभी तक सीखा है या आप कोई कमेंट करना चाहते हैं रिगार्डिंग our website और something about the course, please write it down. अगर आप कोई एग्जाम्पल देना चाहते हैं तो please write it down. We are keenly observing कि आप में से कितने लोग इनरोल्ड हैं और कौन कितना काम कर रहा है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि दो माह के बाद, क्योंकि आज हमारा जो लेक्चर है वो अल्हम्दुलिल्लाह आज तकरीबन, अगर मैं दोबारा से चेक करूँ, मेरे ख्याल से पचपन दिन हो चुके हैं आज के लेक्चर तक। तो पचपन दिनों का कंटेंट आपके पास मौजूद है वेबसाइट के ऊपर। कहाँ पे मौजूद है? अगर आप कोर्सेज़ पे जाएँ या होम बटन पे जाएँ तो आप यहाँ पे जाके six months of data science and AI का पूरे का पूरा कोर्स ये वाला, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सारे का सारा कोर्स आपके पास टोटली फ्री में ओपन हो जाएगा, समथिंग लाइक this. आप इनरोल करें यहीं पे। इनरोल करने के बाद ये सारे का सारा कोर्स आप यहीं पे देख सकते हैं। डे वाइज हमने सारा अपलोड कर दिया है। आज के लेक्चर भी रात तक अपलोड हो जाएंगे, then you can have a look on that और यहाँ पे लर्न कर सकते हैं। ये सब कुछ आपको टोटली फ्री मिल रहा है। ऑन the other side अगर आपको वेबसाइट पे कुछ एड्स नज़र आती हैं तो प्लीज़ थोड़ा सा उनको भी देखने की आदत डालें, क्योंकि वही एक चीज़ है जिसकी वजह से हम वेबसाइट को मेंटेन कर पा रहे हैं या मेरी अपनी पॉकेट मनी से चीज़ें जा रही हैं। So it would be very nice अगर आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करें। Otherwise it's up to you. Subscribe कर लें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। अगर आप कहेंगे तो हम वो एड्स को भी रिमूव कर देंगे, मुझे कोई इशू नहीं है। I can invest more on that. एक ही शर्त है कि आप अच्छा सीखें, अच्छा लिखें, अच्छे नोट करें और हर चीज़ को समझते जाएं, ताकि ये छः माह का कोर्स आप आसानी के साथ देख सकें। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।